जिला पुलिस की मुस्तेदी से रूपनगड संपत्ती विवाद मामले में हुए जगडे और फाइरिंग में हुई हत्ता के आरोप में आरोपी और उनके सहयोगियों को किया गिरिफतार पुलिस ने 10 आरोपीयों को पकड़ा जिन में बलबाराम के दो बतीजे और कुछ इनाम और फाइरिंग के दोरान हुई एक विक्ति के हत्या के मामले में पुलिस ने 10 आरोपीयों को गिरिफतार करने के साथ ही उनके कबजे से वारदात के समय काम में लिये गए दो जीसी भी सहीत 10 वहनों को भी जब्ट कर लिया है गिरिफतार किये गए 10 आरोपियों में 6 आरोप का इनाम भी गोशित कर दिया गया है शुकरवार को मामले का खुलासा करते हुए अजमेर पुलिस वदिक्षक बंदिता राणा ने बताया है कि रूपनगण में हुए जगन अत्यकाण पर फायरेंग कर देशात फेलाने वाले कथित बी आर्सी ग्रूप के दस आरोपियों को ग्रिफ्तार कर लिया गया है गट्ना के समय मौझूद आरोपी बंदरासिंधरी निवासी नंदलाल और्फनंधा रूपनगण निवासी रामदेव अर्जुन लाल दूदू निवासी कमलेंदर और्फ केलाश अलवर निवासी आजम खां रूपनगण घृतर किया गाए साथ ही इनको सर्षभ पांदरसिंदर निवासी रामजी लाल रतरलाल नरेंदर और सिवराज को भी किरिफतार कर लिया गया है कि अरोप्यों स्युक्य कड़ी पूस्ताच जा रही इसके साथ ही इनको और किसकिस ने सहयोग वसायता दी इसकी भी जांच की जा रही है वार्दत में नामजद आरूपी बल्वाराम के दो बतीजे भी शामिल है गटना में राजवीर फोजी नाम के वेक्टी ने फाइरिंग की थी जिसकी भी तलाश की जा रही है इसपी नंदिताराना ने बताई कि सरपच के खिलाब पूर मदर्ज मुकदमे की बात सामने आई है उन मुकदमों का भी रिवू करके जाच की जा रही है मामले में किसी भी आरोपी को बक्षा नहीं जाएगा साथ ही जेल में सजा काट रहे बलबराम से भी इस बारे में पूस्ताज की जाएगी जिसके जाएगी किसी भी बूह माफ्या को बक्षा नहीं जाएगा इसमें अभी जैसा कि आप लोगों को पता है कि कुछ दिनों पहले रोपन गड़ में एक घटना हुई जिसके अंदर एक व्यक्तिकी मृत्तियू भी हुई मर्डर का मैटर हुआ, मुगदमा दर्ज हुआ, उसके अंदर हमारी टीम तब से कंटिनुसली काम कर रही है इसके अंदर जो आज हम खुलासा कर रहे हैं, उसमें हमने टोटल दस लोग गिरिफतार किये हैं और उन दस लोगों के साथ करीब दस वहिकल हैं जो घटना में प्रेयुक्त हुए थे जिसके अंदर दो जेसी वी भी हैं और स्कॉर्पियो गाड़ी है और अन्यवाहन है जिनको जब्त किया गया है इनके अंदर जो चार लोगों को अभी इनामी कर रखा है वो लोग तो नहीं है उनके ओपर हमारी टीम पूरी तरीके से प्रयासरत है लेकिन इस पूछताच के बाद एक और आदमी जिसके पास फायराम था जिसने फायरिंग की थी उसको नामज़त कर लिया गया है उसके उपर भी इनामखुषित कर दिया गया है और हम आशा करते है कि जल्दी ही इन लोगों पे हमें सफलता प्राप्त होगी इसके साथ-साथ जो स्टेप्स है इस प्रकार के प्राइम को रोखने के लिए वो लिये जा रहे हैं इन लोगों की property जो है उनकी पूरी की पूरी details ली जा रही है जो नए कानून के अंदर property जो proceeds of crime होते हैं उनको जबत करने की जो प्रक्रिया होती है उसके उपर हमारी पूरी team जो है वो work कर रही है और जो भी इनके सहयोगी हैं कड़ी से कड़ी जोड़ कर ना केवल जो मौके पर उपस्थित लोग थे पर जिस इंसान ने किसी भी capacity में इनकी मदद करी है इनको शरण देने में इनको भगाने में गाड़ी प्रवाइड कराने में कोई फोन प्रवाइड कराने में हर आदमी के accountability fix करी जाएगी और ये एक organized crime है तो इसके अंदर जो हमारा अब नया कानू जिसमें organized crime के विरुद और बी ज्यादा सक्त जो प्रावधान है उनका प्रयोग किया जा रहा है और इनके खिलाफ कारवाई की जा जा जिए और जो 10 ROP पकड़ें हैं उनका रिकॉर्ड है उन दसों का जो रिकॉर्ड है वो तो आपको प्रेस नोट के साथ मिली जाएगा इ इसी गांग से जुड़े हुए लोग हैं जिसके अंदर ये जो नाम जद आरूपी बलवा राम हैं उसके दो बतीजे भी शामिल है और बाकी लोगों की जो है अभी टीम बनाकर टीम गठित कही हुई है जैसे कि आप लोग जानते हैं और कंटिनूसली हम लोग दभिशे दे इसे कि मैंने आपको बताया कि कुछ लोग के तो नाम अपने को पहले से भी खुलासा हो रखा है एक व्यक्ति का और हमारे सामने अब पूरे के पूरे अनुसंधान में नाम सामने आया जिसका नाम राजवीर फॉजी है और जिसको भी हमने आइडेंटिफाय करने के बाद आजवी लिस्टेशा और भी कि आपके साथ शेर कर दी जाएके तो फॉटल अब तक पांच आरोपी इन इन जो है वो घोशिद कर दिया गया है और जो आदेश में अपने इन उस्था को फॉटल के साथ भी शेर कर दी जाएक ता है तो आपको पांच आरोपीयों पीडिए वो आपको देती चाहिए। पांच के लावगे छे नामजद नहीं है। कुछ लोग जो फिर में हो सकता है कही लोग नहीं नामजद है। अपको कि उनको हम आशा करते हैं कर दिन रात काम कर रही है। आप लोगों के सपोर्ट के साथ आप लोगो के साथ। कॉन कहें बेटर मीज़ीज के लिए। जैसे की मैंने बताया कि बड़ी सारी चीजे तो जैसे-जैसे हम लोगों को लाएंगे पूश्ताच करेंगे, खुल के आएंगी, तो इसके अंदर एके करके किसने एक्जाक्ली फाइरिंग की वेपन रिकवरी वो सारी चीजों के प्रयास जारी है, वो हम कर रहे हैं। जैसे कि मैंने आपको फिर से कहा कि ये एक जाच का विशय है, एक ही चीज को आपन बार बार तो को कहने का फायदा निहीं, अगर कोई कमी रही है, तो हम वर उसे इंप्रूव्मेंड करने के लिए तैयार है, रिकटनाइस करने के लिए तैयार है, लेकिन वो पूरे के पूरे मैटर को रिविवय करने के बाद ही वो जमीन किसकी थी डिसाइड करने में काफी सारी काग जी कारवाई रहती है, वो होगी, वो सारी चीज़ पता करेगी, पहली प्रायोरिटी हमारी है कि जो नो ने एक वाइलेंट अक्ट को अंजाम दिया, हमें उन्हें गिरफतार करना है, उन्हें हमें सलाखों के पीछे भेजन अगर किसी की भी कोई इसमें गलती नजर आएगी, तो उनके खिलाफ हम जो हमारा डिसिप्लिनरी आक्शन है, वो भी मोस्ट डेफिनेटली लेंगे, कानून मिवस्था को बनाये रखना, वो हमारी प्रायोरिटी है, और उसी प्रायोरिटी के साथ हमारी पुरी टीम काम कर जो हमें इस पूरे घटना करम में सामने आया है जितने भी ग्रफतार लोगें, उनकी पूरी डीटेल्स हम आपको शेर करी रहे हैं, लेकिन इसमें बेटा अभी शामिल नहीं है गटना करम की वज़े जो है, वो नाचरली प्रापटी डिस्प्यूट जो है, वो उस तरीके से सामने आया है, अब तक का जो घटना करम हुआ है, कि एक वो जो प्लॉट अफ लैंड है, उस लैंड के उपर सरपंच के द्वारा कुछ पटे दिये गए थे, तो एक पार्टी जो है, वो उस पर वर्क कर रही थी, और ये बलबाराम वाली पार्टी ने आखे, वहाँ पर इस तरीके से इनका आपस में जगडा हुआ, रोकने का प्रयास किया, और उसके बाद ये पूरी की पूरी घटना कारित की गई है, ये तो एक जाच का विशे है, कि और क्या इसक अनुसंधान का विशे है, अभी अनुसंधान के बाद क्लियर हो पर इसके खिलाफ है, ये जो बात है, ये मेरे सामने आई है, पिछले दो-चार दिनों में, तो जो इस प्रकार के जितने भी प्रकरन दर्ज है, उनको कार्याले में बुला कर, मंगवा कर, रिव्यू किया ज जिसकी गल्पी होगी, जहां जहां गल्पी होगी, उसके खिलाफ most definitely कारवाई की जाएगी, किसी भी आरूपी को बक्षा नहीं जाएगा देखी ये सब अभी अनुसंधान का विशे है, अनुसंधान में आगे किस सितियां क्लियर होती रहेंगी बलबा से भी कूश्टाज की समभावन होगी, बिल्कुल समभावना है, पूश्टाज के साथ-साथ जो लीगल जो अक्शन बनेगा, वो सब अक्शन की समभावना है, और किया जाएगा देखे जमीन को लेकर ये विवाद हुआ, ये विवाद होने के बाद पुलीस इसके अंदर सक्त कारवाई कर रही है, गैंग वार की शुरुवात जैसे शब्द या टिपनिया करने से मैं बचूंगी, पहले पूरी चीज का अनुसंधान हो, अनुसंधान होने के बाद यह दे सक्त कारवाई हो, यह हमारी प्रायोरिटी है, अगर पहले कुछ हुआ है, तो वो जेल में है, और आगे कुछ होगा, तो उसके खिलाब भी जो विदिक कारवाई है, वो करते, पुलीस करती रही है और करती रहेगी. अभी यह सामने आया है, कि जो मडर हुआ, वो उनको बीच भागने की कुछिस कर रहे थे, अपरादी, अनादूल जो फाइरिंग की, या कोई व्यक्ति टारगेट था, ऐसा कुछ पूस्ताच में आया है अभी तक सामने को? देखे, बहुत सारी चीज़े अनुसंधान का विशय है, जो इस स्टेज पे खोला जाना संभव नहीं रहेगा, और अगर ऐसा कोई कॉंस्पिरेसी वाली बात आती है, तो वो भी अनुसंधान में क्लियर हो जाएगी. अभी तक जो आरोपी अरेश्ट हुए है, पुलिस ने किस तरीके से पकड़ा है, क्या किस तरीके से पुलिस ने रहे हैं? हमारी टीमें जो हैं, हमने चालिस से जादा लोगों को छोटी-छोटी टीमों में विभाजित करके, हर एक आदमी को स्पेसिफिकली जो अभ्युक्त है, उनका टार्गेट देके, कि इनके पीछे ये टीम काम करेगी, इनके पीछे ये टीम काम करेगी, उसके अलावा जो आ करिया होती है, जिसके थ्रू हम लोगों ग्रफतार करने की कोशिश करते हैं, वो सारे टूल्स हमने इसके अंदर यूज करके और इनको अलग-अलग जंगा से हम लेके आए हैं और इनने हमने ग्रफतार किया है